तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से हमारा स्वागत है आपकी इस प्यारे से परिवार में। आज हम बात करने वाले हैं, ये बायोलॉजी का लेक्चर नंबर आपका फोर है और आज हम इसमें बात करेंगे गोल्जी बॉडी के बारे में। गोल्जी का है या गोल्जी बॉडी के बारे में हम बात करेंगे, ये क्या होता है, ये सेल में कहाँ पाया जाता है, ये किस तरह का इसका कैरेक्टर होता है, ये सारी बातें आज जानेंगे इसी वीडियो में। तो लेट्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं नाउ. चलिए आज हम बात करेंगे गोल्जी का है होता क्या है एक्चुअली इसके बारे में अगर हम सही से जानें, इसका फंक्शन क्या होता है बॉडी में, तो ये जानेंगे। गोल्जी काय क्या होता है, गोल्जी बॉडी बोलते बोले, इसकी जो खोज की थी सबसे पहले तो ये की थी कैमिलो गोल गाल्गी ने। इसने की थी कैमिलो गाल्गी, इन्हीं के नाम पे गाल्गी गाल्गी काय रखा गया है, ठीक है। और इन्होंने ही खोज की थी कैमिलो गाल्गी ने, ठीक है। कोशिका का ये ट्रैफिक पुलिस कहते हैं इसे, क्या कहते हैं इसे? कोशिका का ट्रैफिक पुलिस, यानी सेल का ट्रैफिक पुलिस जो होता है वो उसे किसे बोलते हैं? बोलते हैं गोल्जी काय बॉडी को, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये प्रोटीन पैकेट भी कहते हैं इसे, क्या कहते हैं इसे? प्रोटीन पैकेट भी कहते हैं, ठीक है। और इसे कोशिका श्रावण का कार्य करती है। ये क्या करता है ये? ये कोशिकीय श्रावण का कार्य करते हैं। कौन? गोल्जी काय। शुक्राणुओं का एक्रोसोम हार्मोस्राव गोल्जी काय करते हैं। जो जो हमारे स्पर्म होते हैं उनका जो एक्रोसोम, जो शुक्राणु का एक्रोसोम कॉमा हार्मो श्रावण गोल्जी काय करते हैं। कौन करते हैं? हार्मो हार्मो श्रावण गोल्जी काय करते हैं, ठीक है। इसे बोलते हैं मदर ऑफ सेल। इसे क्या बोलते हैं? Mother of cell. Plant सेलों में क्या होता है, प्लांट जो कोशिका होती हैं उसमें ये डिक्ट्री डिक्टियोसोम होता है इसमें, ठीक है। क्या होता है? डिक्टियोसोम, ठीक है। चलो अब हमारी बॉडी में राइबोसोम होते हैं। क्या होते हैं? राइबोसोम। तो जो राइबोसोम होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? प्रोटीन की फैक्ट्री। क्या बोलते हैं? प्रोटीन की फैक्ट्री बोलते हैं। और ये सबसे छोटे कोशिकांग होते हैं, यानी सबसे छोटे कोशिकांग होते हैं, यानी सेल के अंदर में भी जो छोटे छोटे जो होते हैं उनमें सबसे छोटे कौन होते हैं? राइबोसोम, ठीक है। कौन होते हैं? राइबोसोम, ठीक है, यानी स्मॉलेस्ट सेल ऑर्गेनिज्म, ठीक है। और इसे प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहते हैं। तो इसकी जो खोज की थी वो किसने की थी? वो की थी पैलाडे ने। किसने की थी? पैलाडे ने। किस पे की थी? वो भी जीवाणुओं में। अब देखो ये दो प्रकार के होते हैं राइबोसोम, दो प्रकार के होते हैं, एक सत्तर एस, एक अस्सी एस, यानी सेवेंटी एस राइबोसोम, एक एट्टी एस राइबोसोम। तो उसमें क्या होता है, इनकी उप इकाई होती हैं, वो तीस और पचास के हिसाब से होंगी तो अस्सी बनती है, इसमें दस यूनिट का लॉस हो जाता है।
तो इस वजह से ये कितना हो जाता है, सत्तर राइबोसोम। अब अस्सी में क्या होता है, साठ और चालीस के रूप में होती हैं और इसमें बीस यूनिट का क्या हो जाता है, लॉस हो जाता है, इसलिए ये बनते हैं अस्सी एस राइबोसोम, ठीक है, अस्सी एस राइबोसोम। आगे चलते हैं, इनका जो काम क्या होता है, इनका वर्किंग क्या होता है, इनकी वर्किंग होती है प्रोटीन का निर्माण करना है, यानी कि हमारी सेल में क्या होता है, प्रोटीन का निर्माण करना, ठीक है। क्या होता है, प्रोटीन का निर्माण करना। तो जो गोल्जी का है, जो राइबोसोम होता है, इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है बेसिकली प्रोटीन निर्माण करना। क्या होता है, प्रोटीन का सेल में निर्माण करना। जो हमारी सेल होती है उसमें क्या करना है, प्रोटीन निर्माण करना, ठीक है। अगली हम बात करें इसमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एक ऐसी एक अंतर्द्रव्यीय जलिका होती है, उसका क्या काम होता है तो उसके बारे में हम जानते हैं। तो उसकी जो खोज की थी, उसकी जो खोज की थी वो की थी पोर्टर ने, पोर्टर, पोर्टर ने, ठीक है। किसने की थी, पोर्टर ने। किसने खोज की थी, पोर्टर ने, ठीक है। और ये दो प्रकार का होता है, कितने प्रकार का होता है, दो, एक तो कोमल होगा, एक खुरदरी होगी, ठीक है। ये लेयर कैसी होगी, एक खुरदरी एक कोमल। जो कोमल होती है वो राइबोसोम, राइबोसोम नहीं होते उसमें, और ठीक है, और लिपिड नहीं होते उसमें, राइबोसोम नहीं होते, लिपिड उपस लिपिड होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं उसमें, लिपिड होते हैं, लेकिन राइबोसोम नहीं होते, ठीक है। अगला अगर हम इसमें चलें, इस तरह से ये संरचना दिखती है, आप देख सकते हैं ये ऐसे करके, ठीक है। इसमें क्या हो जाएगा, एक खुरदरी होगी, तो खुरदरी मतलब आप देख सकते हैं ऐसे करके ये खुरदरी और केंद्रक के समीप होती है ये, ठीक है। अब कोशिका झिल्ली इसमें कैसी होती है, कोमल होती है। इसमें कोशिका झिल्ली कैसी होती है, कोमल, और इसमें एक केंद्रक होता है, ठीक है, हो गया। अब इसके बाद चलते हैं लवक। लवक क्या होता है, अगर हम इसमें लवक की बात करें तो लवक होता है इसमें प्लास, प्लास्टाइड। प्लास्टाइड क्या होता है, लवक, लवक होता है इसमें। इसकी खोज की थी हैकल ने, ठीक है। और ये केवल पादपाओं, पादप कोशिकाओं में ही उपस्थित होता है, यानी कि प्लांट सेलों में ही उपस्थित होता है। किसमें होता है, प्लांट सेलों में, ठीक है। और ये रंग प्रदान करने के लिए होता है, provide colour to the plant, यानी कि पेड़ों को कलर प्रदान करने के लिए क्या होता है इसमें, प्लास्ट, प्लास्टिड, क्या होता है, प्लास्टिड, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। और ये भी तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है ये, तीन प्रकार का। क्या तीन प्रकार क्या होता है यहाँ पे, जो तीन प्रकार का जो मैंने बताया वो क्या बताया बताइए अभी। तो वो होता है क्या, लवक, यानी प्लास्म। क्या होता है, लवक, प्लास्टिड, क्या बताया था? प्लास्टिड, ठीक है, प्लास्टिड ही तो है, हाँ प्लास्टिड है, ठीक। चलिए इसमें सबसे पहले और अगर हम बात करें तो सबसे पहले आएगा हरित लवक, यानी कि ये हरा कलर, और दूसरा क्रोमोप्लास्ट वर्णी लवक, और तीसरा है अवर्णी लवक, यानी क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट हो गया, क्रोमोप्लास्ट हो गया, अवर्णी लवक हो गया, ठीक है, जिसे लीको प्लास्ट भी बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम आगे। आगे अगर इसमें बात करें तो ये प्लास प्लास्टिड मैंने अभी बताया ये कितने प्रकार किसने खोज की थी, हैकल ने की थी। शब्द किसने दिया था, सिम्पर ने दिया था। ये केवल कोशिका जो प्लांट सेल में पाया जाता है रंग प्रदान करने के लिए, ठीक है। और इसके टाइप कितने बताए थे, ये तीन टाइप के होते हैं। कितने प्रकार के? तीन टाइप के। पहला टाइप कौन सा है? पहला टाइप है हरित, दूसरा वर्णिक और तीसरा श्वेत, ठीक है। यानी कि क्लोरोप्लास्ट ये क्या काम करेगा, हरा रंग प्रदान कर करते हैं पत्तियों में उपस्थित, ठीक है। और ये पत्तियों में उपस्थित होते हैं और ये पत्तियों को हरा रंग प्रदान करने के लिए होता है क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट वर्णिक उपस्थित होता है। क्लोरोप्लास्ट सॉरी क्लोरोफिल वर्णिक वर्ड यानी कि पिगमेंट उपस्थित होता है। तभी तो पेड़ों के रंग कैसे होते हैं, हरे होते हैं, क्योंकि उनमें एक पिगमेंट होता है जिसे हम बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। अगला मैं बात करूँ इसमें क्लोरोप्लास्ट की। अगला है क्लोरो क्लोरोफिल जो होता है, क्लोरोफिल के कारण ही उसमें जो पेड़ पत्तों का रंग कैसा होता है, हरा। तो क्लोरोफिल के प्रकाश को, क्लोरोफिल को प्रकाश संश्लेषित वर्णिक कहते हैं। और ये क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण से क्रिया करके उसमें हरा रंग करके उसमें बॉडी उनको हरा रंग देने का प्रदान देने का काम करता है, ठीक है। अगला मैं इसमें बात करूँ क्रोमोप्लास्ट, तो क्रोमोप्लास्ट क्या होता है, हरे रंग को छोड़कर सभी रंग प्रदान करते हैं, फूल फल में उपस्थित में पाए जाते हैं ये वर्ड पिगमेंट, ठीक है। ये किसमें होते हैं, हरे रंग को छोड़कर बाकी किसी भी कलर का इसमें ये पिगमेंट होता है, यानी ये जो वर्णिक होता है वो क्रोमोप्लास्ट कहलाता है, ठीक है। तो इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है कि हरे रंग को छोड़कर बाकी किसी भी रंग का उनको प्रदान करना, ठीक है। और हरा रंग और प्रदान करता है क्लोरोफिल। अब बात करते हैं श्वेत, श्वेत लवक। श्वेत लवक क्या होता है, ये सफ़ेद रंग प्रदान करते हैं, जड़ बीज आदि में उपस्थित वर्णिक आदि। ये में उपस्थित कोई वर्णक नहीं है। इनमें कोई क्या होता है, इनमें कोई पिगमेंट नहीं होता, इनमें कोई वर्णक नहीं होता, इसलिए इनका रंग कैसा होता है, सफ़ेद। ठीक है, तीन टाइप की बताई मैंने, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट, है ना। क्लोरो में क्या होता है, हरा रंग प्रदान करता है पेड़ पत्तों को, ठीक है। और क्रोमोप्लास्ट में क्या होता है, बहुत सारे रंग प्रदान करता है, सिर्फ हरे को छोड़ के। और ल्यूकोप्लास्ट में क्या होता है, ल्यूकोप्लास्ट में वो किसी भी प्रकार का रंग प्रदान नहीं करता। जैसे आपने जड़ देखी होंगी, ठीक है, बीज देखा होगा, उसमें कोई भी रंग नहीं होगा, ठीक है। अगला हम चलते हैं, चलो ये एक प्रोसेस है, यह देखो स्टोमेटा, ठीक है। स्टोमेटा में ये क्या होता है, ये टाइक्लो टाइक्लोड और दस ग्राम, दस से लेके सौ ग्राम, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण से क्या होता है, अप्रकाशीय अभिक्रिया में स्टोमेटा में और प्रकाशीय क्रिया में ग्रेनम में, यानी जब लाइट आएगी तब उसके हिसाब से ये स्टो स्टोमा और प्रकाश नहीं आएगा तो ये ग्रेनम है, और प्रकाश में ग्रेनम में होता है ये। चलो इसके बारे में तो बाद में बात करेंगे, प्लांट सेल के बारे में जब पढ़ेंगे। चलिए अब चलते हैं सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम क्या होता है, इस शब्द की जो उत्पत्ति, इस शब्द को जो दिया है वो दिया है टी बोवेरी ने। किसने दिया है, टी बोवेरी ने दिया है। केवल जंतु कोशिकाओं में उपस्थित कुछ सेल व कवक में ही है, है ना। ये सेंट्रोसोम क्या होता है, ये कुछ ही सेलों में होता है और ये जंतुओं में उपस्थित कुछ उपस्थित होता है, ये कुछ शैवालों में और कुछ कवक में भी है, ठीक है। अब हम बोलें वैक्यूल, वैक्यूल, वैक्यूल क्या होता है, ये त्वचा रंग या मेलेनिन होता है एक तरह से, और ये अधिक, इसके अधिक होने से काला रंग हो जाता है और, और कमी होने से गोरा रंग होता है, ठीक है। कोशिकाओं की जेब कहते हैं, जेब, ठीक है। अगला हम बात करें इसमें क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट अंतःश्राही श्राणी श्रावणी इसे बोलते हैं सेमी ऑटोनॉम्स, डीएनए, आरएनए और सत्तर राइबोसोम, ठीक है। अब गुणसूत्र की बात करें, क्लोरोफॉर्म, क्लोरो क्रोमोसोम्स की बात करें तो देखो इसमें देखो क्रोमोसोम्स क्या होता है। क्रोमोसोम्स की खोज किसने की थी, वेल्डेयर ने। वेल्डेयर किसने, वेल्डेयर, ठीक है। वेल्डेयर की खोज की, वेल्डेयर ने खोज की थी। सिद्धांत किसने दिया था, वंशागति का सिद्धांत ये दिया था आपका सहन व बावेरी ने, सहन व बावेरी ने। लिंग का निर्धारण हम इसी से करते हैं, है ना। लिंग का निर्धारण हम क्रोमोसोम्स के द्वारा ही करते हैं, ठीक है। चलिए अब ये बताओ एक मनुष्य में कितने गुणसूत्र होते हैं, तो उसमें होते हैं छियालीस गुणसूत्र। टोटल कितने होंगे, छियालीस गुणसूत्र। अब छियालीस तो होते हैं, इसमें तेईस पेयर में होते हैं, यानी तेईस जोड़े में होंगे। जोड़े का मतलब क्या होता है, दो का गुणा कर देंगे तो ये, यानी दो को दो दो को जोड़ा जोड़े होते हैं। तो कितने जोड़े होते हैं? तेईस। और इनको अगर हम टोटल अगर मल्टीप्लाई करके बताएँगे तो कितना हो जाएगा? छियालीस। ठीक है, कितना हो जाएगा? छियालीस। ठीक है, अब अब मैं इसमें बात करूँ, देखो कितना हो जाएगा? छियालीस। अब ये क्या होता है? दैहिक गुणसूत्र क्या होता है? सोमैटिक क्रोमोसोम्स। सोमैटिक क्रोमोसोम्स होते हैं एक से लेके बाईस तक, यानी कि ये क्या होंगे? सब में क्या हो जाएँगे? कॉमन। हर बॉडी में कॉमन मिलेंगे ये, ठीक है, किसमें मिलेंगे? हर बॉडी में कॉमन मिलेंगे। लेकिन जो हमारे लास्ट के जो गुणसूत्र हैं, यानी मेल फीमेल में कॉमन मिलेंगे सब में, ठीक है, मेल फीमेल में कॉमन मिलेंगे, लेकिन लास्ट के जो एक जो तेईसवां जोड़ा होता है वो डिफरेंट होता है, वो डिपेंड करता है लिंग निर्धारण। बाकी जो बाईस जोड़े होते हैं वो आपकी बॉडी स्ट्रक्चर को निर्धारित करते हैं, ठीक है। अब जैसे देखो एक से लेकर बाईस तक ये लड़के में क्या हो जाता है? एक्स एक्स होते हैं, लड़का और लड़की में एक्स एक्स मिलेंगे, ठीक है। अब तेईस में जोड़े में क्या होता है? तो देखो इधर देखते हैं, तो लिंग निर्धारण क्या कह रहा है? लिंग गुणसूत्र शुक्राणु अगुणित, शुक्राणु अंडाणु अगुणित, ठीक है, केवल तेईसवां जोड़ा होता है, है ना, जिसके द्वारा हम क्या करते हैं, ये ये डिसाइड करते हैं कि लड़का है या लड़की है, ठीक है, क्रोमोसोम्स के द्वारा, ठीक है। कौन सा जोड़ा? तेईसवां जोड़ा, ठीक है। बाईस जोड़े सब में कॉमन होते हैं। देखो गुण गुणसूत्र की जो स्थिति होती है वो ऐसी होती है, ऐसा ऐसा देखने में ऐसा होगा गुणसूत्र, ऐसे करके और ऐसे करके ऐसा होगा देखने में, ठीक है। इसे बोलते हैं केंद्रीय बिंदु मध्य में। ये जो जो मध्य में जो बिंदु है उसे क्या बोलते हैं? केंद्रीय बिंदु मध्य में, इसे बोलते हैं मेटासेंट्रिक मध्य केंद्रीय। अब आता है सब मेटासेंट्रिक अब मध्य केंद्रीय। अब ऐसे हुआ, ये ऐसे है, एक ऐसे होगा और एक की आकृति ऐसी होगी। अब एक ऐसा होगा, एक छोटा होगा और दूसरा कितना होगा? बड़ा। तो ये होगा, ये कौन सा? एक्रोसेंट्रिक अग्रबिंदु, ठीक है। और अगले की बात करें हम तो ये होगा ऐसे करके, देखो ये पूर्ण विकसित नहीं होगा, इसे बोलते हैं टेलोसेंट्रिक, ऐसे होगा और ऐसे करके हो जाएगा ये, ठीक है, टेलोसेंट्रिक, ठीक है। अगर हम बात करें, अब हम बात करेंगे किस किसमें कितने कितने गुणसूत्र होते हैं, तो अब हम बात करेंगे, ये देखो मटर में होते हैं चौदह यानी फोर्टीन, प्याज में सोलह, मक्का में बीस, चावल में चौबीस, और मेढक में छब्बीस, चूहा में बयालीस, मनुष्य में छियालीस। ये जोड़े नहीं है, ये टोटल है, ठीक है। क्या है ये? टोटल।
ठीक है, और मच्छर में छः, और आलू में कितने गुणसूत्र होते हैं? अड़तालीस। तो ये ये गुणसूत्रों की संख्या है। मट, प्याज, सॉरी, मटर में कितने होते हैं? चौदह, और प्याज में कितने होते हैं? सोलह, मटर, प्याज, फिर उसके बाद मक्का मक्का में कितने होते हैं? बीस, चावल में चौबीस, चावल से चावल से ऐसे याद रखते हैं, चावल चौबीस चावल चौबीस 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 चावल हैं, ऐसे याद रख सकते हैं। मेढक मेढक, ठीक है, मेढक में कितने होते हैं? छब्बीस, और चूहा में होते हैं बयालीस, मानव में कितने होते हैं? छियालीस, मच्छर में कितने होते हैं? छः, और आलू में कितने होते हैं? अड़तालीस। टोटल ये होते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलते हैं। अब हम बात करेंगे जीन के बारे में। जीन क्या होता है, ठीक है। तो जीन के बारे में बात करें, बेसिकली आनुवांशिकी की ये इकाई होती है जीन, जिनके द्वारा हम ये निर्धारित करते हैं कि ये इंसान इसी का मतलब इसी से उत्पन्न हुआ है या नहीं, है ना। जैसे मान लो कोई एक बच्चा है, ठीक है, और वो ये दावा कर रहा है कि ये मेरे फादर हैं, तो उसके जीन मैच करेंगे और ये डिसाइड करेंगे, ये देखेंगे क्या ये इन्हीं का सन है या नहीं, ठीक है। तो ये होता है जीनों के थ्रू, है ना, डीएनए टेस्ट वगैरह कराते हैं। तो आनुवांशिकी की इकाई यूनिट ऑफ हेरिडिटी, यानी जिस इसकी खोज की थी जॉन नशन, जॉनसन ने, जॉनसन ने की थी, जॉनसन ने की थी, ठीक है। उसको आनुवांशिक लक्षण यानी कि बालों का रंग, आंखों का रंग, त्वचा का रंग, ऊंचाई, रोग को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाना ही जीन्स कहलाते हैं। ये जो होते हैं वो लगभग संख्या में बीस हज़ार से लेके और ये सॉरी बीस हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार जीनोम होते हैं, ठीक है। और इनकी जो खोज की थी, इनके आनुवांशिकी के जो पिता हैं वो कौन है? ग्रेगर जॉन मेंडल हैं। कौन है? ग्रेगर जॉन मेंडल है। इन्होंने तीन नियम दिए थे। कितने नियम दिए थे? तीन नियम दिए थे। पहला नियम दिया था उन्होंने प्रभावता का नियम, और दूसरा दिया था प्रतिकरण का नियम, और तीसरा दिया था स्वतंत्र अवयसन का नियम, यानी जिसे हम बोलते हैं law of dominance, law of segregation, law of independent assortment, ठीक है। ये तीन नियम दिए थे इन्होंने, ठीक है। तो इन्होंने बताया था कि कोशिकाओं का जो नियंत्रण होता है वो न्यूक्लियस में होता है। कोशिकाओं का नियंत्रण कहाँ होता है? केंद्रक में। और संसार में सबसे बड़ी जो कोशिका है वो कौन सी है? शतुरमुर्ग का अंडा है। कौन है? शतुरमुर्ग का अंडा, ठीक है। और ये पंद्रह बारह तेरह से पंद्रह सेंटीमीटर का होता है। और संसार में सबसे छोटी जो सेल है वो बैक्टीरिया है, जो माइकोप्लाज्मा जेलीसेप्टम माइकोप्लाज्मा जेलिसेप्टम है, बैक्टीरिया है जो कि माइकोप्लाज्मा जेलिसेप्टम है। इसका साइज़ कितना है? सबसे छोटी सेल है ज़ीरो पॉइंट टू और ज़ीरो पॉइंट थ्री माइक्रोमीटर, ठीक है, इतना छोटा है इसका साइज़, ठीक है। अब हम इसमें बात करते हैं मानव शरीर। तो मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका सेल कौन सी है? वो नर्वस सिस्टम है, जो कि हमारी पूरी बॉडी में फैला हुआ है। तो ये सबसे लंबी क्या हो जाएगी? लार्जेस्ट सेल, ठीक है, जिसे नर्वस सेल बोलते हैं, ठीक है। और सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? तो हम बोलेंगे बिगेस्ट सेल, जिसे बोलते हैं अंडाणु। मानव शरीर के लिए बोलें तो अंडाणु है, है ना, क्या बोलेंगे? अंडाणु। अंडाणु मतलब जो ओवम होता है, और जो किसमें होता है? ये फीमेल पार्ट में होता है, फीमेल में ही होता है, ठीक है। और सबसे छोटी जो सेल की अगर हम बात करें तो स्पर्म होते हैं। स्पर्म थोड़ी सी ही जगह में बहुत सारे करोड़ों अरबों खरबों स्पर्म आ जाते हैं, तो वो छोटे हैं। और ओवम कितना होता है? एक, यानी एक इतने छोटे से इतने बड़े, ये बड़ा है तो इसका ये, ये ओवम है, क्या है? ओवम, ओवम है, ठीक है। तो एक ओवम से हज़ारों करोड़ों वो टकराते हैं स्पर्म, यानी कि स्पर्म छोटे होते हैं, तो छो, छोटी चीज़ से बड़ी चीज़, बड़ी चीज़ से छोटी चीज़ टकराते हैं, टकराते हैं तो क्या होता है कि इसमें, हाँ, फिर इसमें फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है, जाइगोट बनता है और फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है, ठीक है। चलो, तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर कोई और इसमें कुछ जानना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, और इस वाली पीडीएफ को, हैंड रिटन नोट्स की पीडीएफ को आप अगर लेना चाहें तो मेरे टेलीग्राम से जुड़ जाएं। टेलीग्राम का लिंक मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपको अगर आपको लिंक नहीं मिल रहा तो आप मुझे वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए और मैं उसमें ग्रुप में आपको ऐड कर दूंगा और ये आपको नोट्स आपको मिल जाएंगे और आप इस नोट्सों को निकलवा के प्रिंट आउट करवा सकते हैं। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।